नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जीका वायरस के बारे में तो जीका वायरस क्या होता है जीका वाइरस मच्छरों के काटने से फैलता है और यह infection आम तोर पर उष्ण कटी बंदिये यानि की ट्रॉपिकल और उपोष्ण कटी बंदिये यानि की सब ट्रॉपिकल छेत्रों में होता है जीका वाइरस से पिड़ी ज्यादा तर रोगियों में कोई संकेत नहीं दिखते हैं परन्तु कुछ लोगों में हलके बुखार लाल चकते और मास पेशियों में दर्द हो सकता है अन्य लक्षन हो सकते हैं जैसे की सिर्दर्द, कंजक्टिवाइटिस और बेचेनी महसूस होना गरभावस्ता के दोरान जीका वाइरस के इंफेक्शन से गरभपात हो सकता है और इससे माइक्रो सिफेली भी हो सकता है जिसमें ब्रून या नवजा शिशु का शिर और सामने रूप से छोटा हो जाता है जीका वाइरस से मस्तिस के संबन्दी अन्य विकार भी हो सकते हैं जैसे कि ग्लैन बरे सिंड्रॉम विज्ञानिक जीका वाइरस के लिए वेक्सिन बनाने का प्रियास कर रहे हैं तक इससे बचाओ का सबसे अच्छा तारीक आएगी मच्छरों से बचे और उनका पनापना रोकें अगर हम बात करें भारत में जीका वाइरस 2021 की तो 10 जुलाई 2021 तक बारतिय राज्य केरल में सवास्त अधिकारियों ने जीका वाइरस के 14 मामलों की पैचान करने के बास सभी जीलों में एलेट की स्तिदी कोशित कर दी है तो अगर हम बात करें कि ये कैसे फेलता है तो अमिरिकी संस्तान CDC के अनूसार जीका वाइरस कुछ तरीकों से फैलता है जैसे की मच्छर के काटने से जीका वाइरस मुक्य रूप से संक्रमित एडिस प्रजाती के मच्छर A.E. इजिप्ती और A.E. एल्बो पिक्टस के काटने से लोगों में फैलता है और ये वही मच्छर है जो डेंगो और चिकन गुनिया के वाइरस फिलाते हैं दूशरा है गर्बवती मा से ब्रून तक तो जीका वाइरस से पहले से संक्रमित गर्बवती महिला गर्बावस्ता के दोरान या जन्मक के समय ब्रून को वाइरस दे सकती है सेक्स के माध्यम से जीका इंफेक्षन एक संक्रमित व्यक्ती से सेक्स के दोरान उसके असंक्रमित साथी को हो सकता है बले ही संक्रमित व्यक्ती में उस समय लक्षन ना हो और इसलिए सुरक्षित सेक्स के सवी नियमों का पालन करना बैतर है जैसे कि कॉंडम का इस्तिमाल करना वगेरा और है उसके बाद रक्त आदान के माध्यम से ब्राजिल में संभावित रक्त आदान यानि की ब्लड ट्रांस्विजन की वज़े से जीका के फैलने के मामलों की कई रिपोर्टे आई हैं अगर हम इसके लक्षणों की बात करें तो जीका वायरस से पीडित 80% रोगियों में कोई लक्षण नहीं दिखते और दिखते भी हैं तो संक्रमीत मच्छर के काटने के 2-7 दिन बात और इसके मुख्य रूप से अगर हम लक्षण बात करें अगर हम बात करें कि जीका वायरस जो होने का कारण क्या है तो जीका वायरस मुख्य रूप से किसी संक्रमीत एडिस मच्छर के काटने से फेलता है और यह मच्छर दुनिया पर में पाया जाता है इसकी पैचान पहली बार अफ्रिका के जीका गाटी में 1947 में हुई थी लेकिन उसके बाद से इसके इंफेक्षन के मामले दक्षिन तथा दक्षिन पूर्वी एशिया प्रशांत दीप समू और अमेरीकी महादिपो में सामने आए है मच्छर किसी संक्रमित व्यक्ति को काटता है तो यह वाइरस मच्छर के अंदर चला जाता और फिर संक्रमित मच्छर जिस किसी को काटता है यह वाइरस उसके खून में प्रवेश कर जाता है यह उन संबंद और रखता दान से भी infection फिलने के मामले सामने आए हैं कुछ परिस्तितियों में Zika virus के infection की आशंग का आधिक होती है जैसे कि Zika virus के प्रकॉप फले इलाके में रहना या फिर यात्रा करना उष्ण कटी बंदिये या उपोष्ण कटी बंदिये क्षेत्रों में रहने से आपको Zika virus infection होने का खत्रा बढ़ सकता है Zika virus फिलाने वाला मच्छर दुनिया बर्मे पाया जाता और इसलिए संबव है कि इसके प्रकॉप के दाएरे नए इलाके आते रहेंगे जिका virus फिलाने वाले मच्छर अमेरिका के प्यूतो, रिको और दक्षिन फ्लोरीडा समय कुछ इलाकों में भी पाया जाते है पासुरक्षित यहुन संबंद की बात करने तो यहुन संबंद से Zika virus फिलने के कुछ चीट पूट मामले सामने आए है और रोग नियंतरन यहुन बचाओ के अंदरों में सला दी जाती है कि यदि किसी व्यक्ति ने हाले में जिका virus के प्रकुप वाले दोरा किया हो तो उसे गर्बबती स्ट्री के साथ यहुन संबंद मनाने से बचना चाहिए या फिर इस दोरान कॉंडम का स्टमाल करना चाहिए अगर हम बात करें कि इससे कैसे बचें तो इसके बचाओ के लिए कोई वैक्सिन नहीं है रोग नियंतरन एओं बचाओ केंदरों में गर्बबती महिलाओं को जिका virus के प्रकुप वाले इलाकों में जाने से बचने की सला दी जाती है और यदि आप गर्बतारन करना चाह रही हैं तो अपनी यातरा के योजना और जिका वायरस के इंफेक्शन के खत्रे के बारे में डॉक्टर से बात करें रोग नी अंतरान एवम बचाओ केंदरों में सला दी जाती है कि अगर किसी का पूरुस साथी किसी ऐसे स्थान पर रहता है जहां जीका वायरस इंफेक्शन फैला हो या उन इलाकों से होकर आया हो तो उसे गरबा वस्ता के दोरान यह उन संबन से बचना चाहिए या इस द दानी में सोएं शरी को पूरी तरह से डखने वाले कपड़े पहने बहुत अधिक मच्छर वाले इलाके में जाएं तो पूरी बाजू की कमीज, लंबी पैंट, मोजे और जूते पहने मच्छर बगाने वाली क्रीम का उप्योग करें अपने कपड़ों, जूतों, इजन्सी से मानने तप्राप्त क्रीम, गर्ब बती और स्तनपान कराने वाली मैलाओं के लिए भी शुरक्सित आई गई है, आसपास मच्छरों का बढ़ना रोकें, जीका वायरस फिलाने वाले मच्छर जो हैं वो गरों के अंदर यां आसपास रहते हैं, तो वे जानवरों के खाने के बरतन, गमलों या इस्तेमाल किये गए टायर वगर में इकटा पानी में पनपने हैं, मच्छरोंत की तादात कम करने के लिए इनका पनपना रोकें, रक्तादान से जीका वायरस का इंफेक्शन की बात करें, तो रक्तादान पुरूर की जाने वाली जांचों में जब जीका वायरस की जाच भी सामिल होती है, जहां जीका वायरस का संक्रमन नहीं फियला है, वह इसके फिलने का जोखिन कम करने के लिए अमेरिकी खादियम औशदी प्रशाषण कुछ परिस्तितियों में चार सप्ता तक रख्तादान नहीं करने की सला देती है, जैसे कि यदि कभी जीका वायरस का इंफेक्शन हुआ हो जीका वायरस से संक्रमित स्थान पर रहे हो या वहां यात्रा पर गए हो जीका वायरस से संक्रमित स्थान से आने के दो हफ़ते बाद जीका वायरस के लक्षन दिखना शुरू हो गए हो किसी ऐसे पूरुस के साथ यह उन संब्ध हो जो जिका वायरस इंफेक्शन से पीडित हो या फिर किसी ऐसे पूरुस के साथ यह उन संब्ध जो पिछले तीन महिने में जिका वायरस संक्रमिस स्थान पर रहो हो या फिर वहां से आया हो अब दुस्तों बात करते हैं कि इसकी जाँच कैसे की जाती है तो डॉक्टर आपसे अब तक हुई बिमारियों और यातरा का वीवरंड ले सकते हैं डॉक्टर को अपनी अंतराश्ट के यातरा के बारे में पूरी चान करी दें मसलन किन देशों में गए हैं किसी से योन सम्मत बना हो तो उसके बारे में तारीक से साथ पता है पर यदि कई ऐसी जगर गए हो जा मच्छर रहे हो अपने डॉक्टर से जीका या किसी किसम की बिमारियों जैसे की डेंग्यों या चिकन गुनिया की जाँच के लिए अपने इलाके में उपलब्द सुविदा के बारे में पूछें और ये बिमारियां एक ही प्रजाती के मच्छर के काटने से होती है यदि गरबवती महिला हाले में किसी जीका संक्रमिस्तान पर गई हो और फिलाल उसमें जीका वायरस के कोई लक्षन ना दिख रहे हो तो उसकी जाँच वापसी के दो से बारा सपता बात की जा सकती है इसके लिए जाज करना आगर हम बात करें इन्फिका वाइरस से इन्फैक्षण का फिलाल खोई उपत्बर नहीं है आम तोर पर जीका का इलाज लक्षन विशेश का ही होता है जीका वाइरउस के उपचार के तोर पर मरीज को आरां तथा तरल पधार्थों बगर्या दवाय सकता है और माइक्रो सिफेली यानि की बच्चे के दिमाग का आकार सामाने से चोटा होना वगेरा हो सकता है और जीका वारेस से जन्मजा जीका सिंड्रम हो सकता है जिससे की कुछ विकार हो सकते हैं जैसे की गंबिर माइक्रो सिफेली जिसमें सिर्थ थोड़ा चप्टा हो ज तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और अगर आप हमारी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन के बटन को प्लिक खलें ताकि मेरी नई वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे प्ले आपको मिल सके थैंक्स पर यूर ताम